Jharkhand में दो दिनों में दो नेताओं ने दल बदलकर राजनीति गरमा दी है। उन्नीस मार्च को शिबू सोरेन की बड़ी बहू और स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की पत्नी सीता सोरेन जे एम एम में उपेक्षा का आरोप लगाते हुए बीजेपी में शामिल हुई थी। इसे बीजेपी की ओर से जे एम एम में बड़ी सेंध मानी जा रही थी, लेकिन उसके ठीक एक दिन बाद ही Congress ने बीजेपी में सेंध लगा दी। मांडू से बीजेपी विधायक जयप्रकाश भाई पटेल Congress में शामिल हो गए। बीजेपी ने पटेल के इस कदम को आत्मघाती बताया और कहा कि जेपी पटेल एक परिवार को मजबूत करने के लिए Congress में शामिल हुए हैं, जबकि सीता सोरेन राष्ट्र को मजबूत करने के लिए बीजेपी में शामिल हुई है। लेकिन Congress को लगता है कि जेपी पटेल के Congress में आने से पार्टी मजबूत होगी। Congress के प्रदेश अध्यक्ष rajeshthakur ने कहा कि मांडू क्षेत्र में जयप्रकाश भाई पटेल और उनके पिता स्वर्गीय टेक लाल महतो की पकड़ रही है और इसका लाभ Congress को मिलेगा।
जो हमारी इनसे बातचीत हो रही थी लगातार भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी, जो इनकी एक कसमकस थी कि मैं जिस विचारधारा से आता हूं शायद कहीं गलत जगह फंस गया हूं, और एक लंबी लड़ाई लड़ रहे हैं आदरणीय राहुल गांधी जी, जो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने निकले हैं और इस देश बेचने वाले और देश बचाने वाले की लड़ाई में हमें देश बचाने वाले के साथ रहना है।
हिसाब से देखते हैं राजनीति को और अपने हित को देखते हैं। कोई देश के हित को देखता है, कोई व्यक्तिगत हित देखता है। इस लिहाज से लोग किसी परिवार को मजबूत करने के लिए जा रहे हैं, कोई राष्ट्र को मजबूत करने के लिए आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर के जो निर्णय है वो निर्णयों को इस हिसाब से देखा जाए वो गए हैं। अब आगे उनका भविष्य है, लेकिन मुझे लगता है एक युवा नेता थे, उनको इस तरह का आत्मघाती कदम नहीं उठाना चाहिए।
वहीं जेपी पटेल के Congress में शामिल होने पर बीजेपी नेता हमलावर नजर आ रहे हैं। बीजेपी विधायक cp singh ने कहा कि ये दल बदल की राजनीति सही नहीं है। वो अपनी महत्वाकांक्षा के कारण Congress में गए।
मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है कौन आता है कौन जाता है। देखिए, मैं इतना ही जानता हूं कि कोई भी व्यक्ति यदि किसी पार्टी में ईमानदारी के साथ नहीं है
हम्म।
तो कल कोई आया है, कल फिर कहाँ रहेगा इसका कोई गारंटी नहीं ले सकता।
जी।
अब कोई गया है तो कल कहाँ रहेगा उसकी गारंटी नहीं। देखिए, इस तरह की चीज़ें जो होती है ना, जिसके मन के अंदर अति महत्वाकांक्षाएं हो जाती है वह इस तरह का काम करता है।